तो ये एआई कैरेक्टर आजकल सब लोग यूज करते हैं क्योंकि इसके कई सारे फायदे हैं, जैसे कि इसे तुम एज ए ए रोल में यूज कर सकते हो। एंड अगर किसी क्लिप पे बी रोल फिट नहीं होता तो वहाँ पे भी तुम इसी कैरेक्टर का यूज कर सकते हो और इसको तुम ओनली थ्री स्टेप्स में बना सकते हो। सो स्टेप नंबर वन है कैरेक्टर, जो कि तुम्हें मिलेगा लेक्सिका नाम की वेबसाइट पे। ओके, सो लेक्सिका में आने के बाद यहाँ पे अपना प्रॉम्प्ट डाल देना, जैसे कि मेरा प्रॉम्प्ट है create anime cartoon character wearing hoodies and sunglasses. And यहाँ पे अपने प्रॉम्प्ट को रन करते हैं। तो उसके बाद तुम्हें लेक्सिका Copyright free कैरेक्टर्स देगा जिसमें तुम कोई भी डाउनलोड कर सकते हो, जैसे कि मैं इस वाले को करता हूँ। एंड यहाँ पे तुम्हें इसी के जैसे बहुत सारे सिमिलर कैरेक्टर्स भी मिलेंगे, तो मैं इस वाले को डाउनलोड करता हूँ। एंड उसके बाद तुम लेक्सिका को एक और प्रॉम्प्ट दे देना, create stereotype image with PC and mic. And यहाँ पे अपने प्रॉम्प्ट को रन करते हैं। एंड उसके बाद तुम्हें लेक्सिका यहाँ पे बहुत सारे स्टेरियो इमेजेस देगा एंड इनमें से तुम किसी को भी डाउनलोड कर सकते हो, जैसे कि मैं इस वाले को करता हूँ। तो सबसे पहले इस पे क्लिक करो एंड यहाँ पे डाउनलोड। तो अब हमारे पास अपना स्टेरियो भी है एंड अपना कैरेक्टर भी है, बट यहाँ पे एक प्रॉब्लम भी है, हमें अपने स्टेरियो में आगे की तरफ एक टेबल को रखना होगा, आगे बताऊंगा मैं क्यों। तो उसके लिए तुम्हें आना होगा एडोबी फायरफ्लाई में एंड यहाँ पे जनरेटिव फिल पे क्लिक कर देना एंड यहाँ पे अपने स्टेरियो के इमेज को अपलोड कर देना। तो आप इसको मैं कुछ इस तरीके से जूम करता हूँ एंड इस वाले एरिया को सिलेक्ट करता हूँ एंड उसके बाद तुम्हारे सामने प्रॉम्प्ट का ऑप्शन आ जाएगा एंड यहाँ पे अपना प्रॉम्प्ट लिख लेना, जैसे कि मैं लिखता हूँ टेबल एंड यहाँ पे जनरेट। एंड उसके बाद ये ऑटोमेटिकली इस पे कुछ टेबल्स ऐड कर देगा, लेकिन मुझे इनमें से कोई भी पसंद नहीं आया, इसलिए मैं यहाँ पे करता हूँ रिजनरेट। ओके, सो मैं इस वाले को लगाता हूँ यहाँ पे की। तो मैं ये ट्यूटोरियल बना रहा हूँ इसलिए मैं कुछ भी ऐड कर सकता हूँ, लेकिन जब तुम अपना कैरेक्टर बनाओगे तो कोई परफेक्ट टेबल ऐड कर देना। एंड उसके बाद आ जाना एक और वेबसाइट पे जिसका नाम है रिमूव डॉट बीजी। तो यहाँ पे अपने कैरेक्टर को अपलोड करके इसका बैकग्राउंड रिमूव कर देना, जैसे कि मैंने किया है एंड यहाँ पे डाउनलोड। एंड उसके बाद तुम आ जाना काइन मास्टर में या फिर कैप कट में, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। एंड यहाँ पे साइज सिक्सटीन इंटू नाइन ले लेना एंड अपने स्टेरियो को ऐड कर देना एंड उसके बाद अपने पीएनजी को भी ऐड कर देना एंड इसको रख देना इस टेबल के पीछे। एंड उसके बाद इसके ऊपर ये लिपसिंग ऐड कर देना, इसकी लिंक तुम्हें मिलेगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। एंड इसको देते हैं सबसे पहले क्रोमा की एंड इसको रखते हैं प्रॉपर इसके लिप्स के ऊपर। सो अगर तुम प्ले करोगे एंड ये रहा अपना एनिमे कैरेक्टर। सो अब आते हैं इस वीडियो के बोनस टिप। सो अगर तुम में से किसी को प्रॉब्लम आती है अपना एनिमे कैरेक्टर बनाने में तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पाँच दस कैरेक्टर्स दिए हैं, तुम जाके किसी को भी डाउनलोड कर सकते हो विदाउट एनी Copyright. एंड इस तरह के एनिमे कैरेक्टर ज्यादातर फेसलेस चैनल्स में अच्छे लगते हैं। सो अगर तुम्हारे पास किसी फेसलेस यूट्यूब चैनल का आइडिया नहीं है तो इस वीडियो के साथ जाओ, काफी कुछ सीखोगे।